तो आप देख सकते हैं कि मैंने एक reference image ले रखी है इस reference image का भी काफी बड़ा रोल होता है जैसा कि मैंने आपको पहले वीडियो में बता रखा है तो reference image की आप opacity कम रखे तो भी ठीक है जिससे आपका जो stroke आप बना रहे हैं वो अच्छे से देखे तो मैंने यहां पर एक pencil की ड्राइंग का photograph लिया और पर मैंने उसकी opacity कम करके layer को lock कर दिया अब आप देख सकते हैं कि यहां पर कापी सारी lines बनाई हैं मैंने इन्हे guidelines कहते हैं और यह logo को लोगों जो roughly made होता है उसको अगर हम digitally बनाते हैं तो अगर straight बनाए तो थोड़ी अच्छी फिनिश आती है लोगों में तो उसके लिए हम यह guidelines बनाते हैं जिससे जो जो भी आपका measurement आपने rough drawing में लिया है उसको आप digitally अच्छे से बनाते हैं तो मैंने यह guidelines यहां पर बना दि जिससे यह move ना करें जादा अब हम एक नई layer लेंगे और उससे फिर हम अपना drawing बनाना शुरू करेंगे तो मैं bend to लोगा इसके लिए और stroke को हम थोड़ा सा heavy रख रहें जिससे हमें अपनी lines clearly लिखेंगे तो हम शुरू करते हैं यहां से अब यह intersection से शुरू करते हैं यहां तक लिखेंगे अब हम चाहते हैं कि यह जो लोगो बने हैं इसको symmetry भी रखनी पड़ेगी हमें और ऐसा रखना पड़ेगा कि पूरा नहीं बनाएंगे हम थोड़ा सा इसमें cut-outs भी लेंगे तो हम अपने आपी मितलब थोड़ा सा देख लेंगे कि क्या क्या स्लोगों में हम कर सकते हैं क्या क्या सुधार सकते हैं तो वो हम 20-20 में देखते रहें तो अभी हमने यहां से start किया है अब यहां तक हम सोचने ले जाएं यहां तक हो सकता है symmetry के लिए यहां पर हम जूसरा line बना अब इधर से हम ले सकते हैं तो यह ऐसे तो यह हमारे एक रॉफ शेप तयार होगा है अब इससे हम अंदर की डिटेलिंग भी कर सकते हैं तो अंदर की डिटेलिंग पैले कर लेता है फिर इसको हम symmetrically यहां पर reflect कर वहने है इस लाइन के along इस लाइन के along हम reflect कर वहने है तो अंदर की डिटेलिंग कर लें तो अंदर की डिटेलिंग कर सकते हैं पर slant line लेने के लिए आपको शिफ्ट ना दबाए तो भी तीटेलिगे क्योंकि यह अगर आपको जूम करके देखने है तो अलमूस्ट पैरलल होनी चाहिए ग्रीन लाइन और ब्लैक लाइन आपको दिखती हो कि अलमूस्ट पैरलल है और हम इसे पाथ पर इंट्रसेक कर लेंगे जिससे हम शेप बिल्डर टूल के मदद से शेप्स बना सकें बीच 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 को तो अब हम इसको थोड़ा सा हम इसको इंट्रसेक करेंगे इस तरह से अब फिर हम इसको डीसलेट करेंगे इसके बाद फिर हमारा शाहिद यह वाला एक हो सकता है तो इसको आड़ करते है अब यह एक लाइन यहां पर आ सकती है जिससे यह जो कॉर्णर है यह कवर हो जाए तो हम भी कर देता है एक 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 एक्स्ट्रा फीचर आड़ कर रहे हैं जो हमारी रेफरेंस ट्रॉइं में नहीं है तो हम इसे इससे आड़ कर लीता है आप जूम करके देखिए और आप अगर प्राक्टिस करें तो कभी कभी आप गल्तियां बना सकते हैं इसमें फिर आप करेक्ट करें तो सीखेंगे आप रच्छे से फिर हम इसकी पॉइंट और इस पॉइंट पे एक ट्राय सेक्शन करके कुछ बनाएंगे एक फैन टाइप लोगो बने गाया फैन टाइप लाइंग उससे यह डिजाइन जो है वह आधी कंप्रीट हो जाएगी फिर हम इसके बाद इसको सिमेट्रिकली रिफ्लेट करें तो यहां से हम शुरू करेंगे और और अल्मोंस्ट पाहलर हो जाए तो यह ठीक रहेगा यहां पर हम इंटरसेक्ट कर सकते हैं तो आप ऐसे एक्सपेरिमेंट करते रहेंगे तो आपको भी नई चीज़े बता चलेगी यहां पर हम इसको यहां से जॉइन करते हैं तो आप देख सकते कि हमने थोड़ा सा अच्छा टाइप का डिजाइन बना दिया अब यह एंकर प्रोड़ा सा यह थोड़ा सा प्रोजेक्ट आउट हो रहा है तो हम इसे शेप बिल्डर टूल की मदद से अटा के देखने हैं अगर ही हट जाए तो यह हमारा आदर डिजाइन कंप्रीट है यह हमने लेयर 3 में बनाया था तो इस लेयर 3 को हम दुप्लिकेट कर देंगे और लेयर 3 का जो पुराना वाला था इसको लॉक कर देंगे लेयर 3 का जो कौपी बनाया उसको सेलेट किया राइट लिक करके ट्रांस्फ़ॉम अरिजोन्टल अक्सेस के अरांड हमें इसे रेफ्लेक्ट करना है तो यह ऐसे रेफ्लेक्ट हो जाए गाई लेकिन हमें चाहिए कि यह चीज ऐसे आए है और यह चीज इसका just opposite है तो हम इसको एक और ट्रांसफोर करेंगे और इस बार हम वर्टिकल आक्सिस के थ्रूँ अब यह बिल्कुल जो हम चाहते हैं वो बन चुका है इसको फिर हम जासे चाहरा से प्लेस कर सकते हैं तो हम थोड़ा सा इसको मेडल बॉर्शन के थ्रूँ प्रिसेट करों लिए अब पूरी लेर 3 को सेलेट कर दिया है पिर हम इसे जयसे चाह बैंक स कर सकते हैं तो ये मेरे साбस थोडरा ठीक लाएगा अब आप देख सकते हैंकि फोड़ा सा अच्छा डिजाइन आचुक है अब देख सकते हैं कि एक S टाइब का कुछ बन चुक Bei अब आप थोड़ा से इसमें और आड़ कर सकते हैं जैसा कि ये काफी खाली लग रहा है तो इसमें हम थोड़ा सा एक और सा आड़ कर सकते हैं और इसकों कॉपी करके तो इसकों हमें कॉपी दें और इसकों के रहा हम रफ्रेक्ट कर देंगे जैसे हमने प्हलिप लिए अर्वटीट कर देंगे जैसे हमने जैनल किया था है यह लगा सकते हैं अब देखते हैं कि पहले से थोड़ा साथी लग रहे हैं फिर हम इसको सेफ कर देगे नहीं तो हमारा यह लोगो ते यारू चुटा है अब यह लोगों है कोई ज्यादा खास चीज़ ही है पर आप देख सकते हैं कि गाइडलाइन से और एक रेफरेंस इमिज से आप काफी चीज़ें अच्छे से बना सकते हैं और फिर आप उसको अपने हसाब से फिर एडिट कर सकते हो तो इससे फिर यह ठीक रहता है अब इसको हम यहाँ पर निकल रहा है करें है इसको सही कर ने कोशुशक करें है इस एक्रपवेंट को मैंने Celect किया या तो हैसे नहीं तो आप ऐसे कर सकते है तो ये एश आप शायर थोड़ी से कम होगी है आप अलमोस्ट बील है और इसको भी आप ऐसे कर सकते हैं, अंकर पॉइंट सेलेक्षिन तूल से एंकर पॉइंट सेलेट करके फोड़ा सा शिफ्ट करो जिसे यह डिसपेर हो लिए तो पहले से थोड़ा ठीक लग रहा है यह लोगो अब इसको हम सेव करके फोटोशॉप पर जाएंगे जिसे हम ग्लोइंग लोगो बना सकें ठीक है दोस्तों अब हम फोटोशॉप में आ चुके हैं और आप देख सकते हैं कि जो हमने पहले लोगो बनाया था इलस्टेटर में वह हमने फोटोशॉप में डाल चुके हैं अब हम देखेंगे कि एक ग्रेडियंट बैक्राउंड हमने इलस्टेटर में पहले से बना के रख तो अगर्ट टूल उस पर अप्लाई करके और हो ग्रेडिएंट स्लाइडर सो करके आप अब एक अच्छा सा ग्रेडियंट ग्रांड तयार कर डियादिय inkौ क्याइव सकते हैं तो अब हम यह वाइट कर देंगे और यह बेक्रांड हमारे पास पहले से त्यार तैंब हम इस करके colorize करके और इसका saturation थोड़ा सा बढ़ा देंगे फिर हम थोड़ा सा slider इससाब से वो करेंगे एडस्ट जिससे आपको जो color चाहिए वो यहां रख सकते हैं मैं थोड़ा सा यहां background matching color ले रहा हूं तो यह आपका त्यार हो गया है अब glowing effect बनाने के लिए सबसे पहले मैं इसको merge कर देंगे और फिर इसका from blending option में जाके outer glow करके एक tab आता है इसको हम tick mark कर देंगे और फिर यह जो color है आपका जो color of glow है उसको आप bluish कर देंगे जिससे थोड़ा सी consistency रहे इसके बाद हम inner glow पे जाएंगे inner glow पे tick mark करके यह अंदर वाले जो portion है उसमें glow डाल लेता है तो inner glow में जाके आप इसमें भी color आप वही set कर सकते है अब लो इस तरह होगा मैं और फिर इनकी जो sliders है आप उनको इसे साफसे edit कर सकते हैं इसे इसके opacity बढ़ा सकते हैं इसका range बढ़ा सकते हैं पिर size यह थोड़ा साइस में no-down सकते हैं फिर outer glow में भी आपको थोड़ा साइस को edit करना पड़ेगा इसकी बढ़ा के size इसका थोड़ा साइजस कर सकते हैं इससे थोड़ा सा आप दिखेगा यह glowing effect आएगा इसका spread हम अजब बढ़ाते हैं इसका spread हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे साइज में तो आप देख सकते हैं कि थोड़ा सा एक गूरी effect आपे आप इसको PI कर सकते हैं Raphael से आप इसको और below कि बढ़ा जाएंगे रिधा और फिर आप को थोड़ा साराइट है इसान थोड़ा सा स्लाइड कर सकते हैं अपने साप से तो ऐसे कर करके आप आप एक्स्पेरिमेंट कर सकते हो कि आपको कौन सा जाद अजी सही लग दिया है अब इसमें इक साटन वाला भी आता है जिसमें आपका एक अच्छा सा फेरीश आता है का तो इसको डिस्टेंस से आप थोड़ा सा एडिट कर सकते हो फार सब्सक्राइश में तो बसे साटन की क्या के एडिट हो सकता है तो यह पास्टी से आप थोड़ा अगर कम करें तो आपको पता चलेगा कि यह जो थोड़ा सा लाइटिंग एफेक्ट आता है वह थोड़ा बहतर आता है तो आउटर ग्लो में उपास्टी स्प्रेड और साइज यह चारो काफ़ इंपोर्टन नहीं तो आप अपने साप से जो भी चाहते हैं इसके साफ से आप इसको बना सकते हैं तो आप देखते हैं कि यह टुटोरियल थोड़ा सा ग्लोंग के उपर था पहले हमने लोगो बनाया इसका पिर हमने फोटोशॉप में इसे glowing edit दिया अब आप चाहते हैं तो इसको ब्लू कलर के अलावे को और कर सकते हैं तो हम एक थोड़ा सा क्रिम्सन सा कलर देंगे इसे थोड़ा बैतर लग रहा है और आप चाहे तो इसका बैग्राउंड को भी थोड़ा सा एड्यूस्ट कर सकते हैं तो आपने देखा कि कितना असान है फोटोशॉप और इलस्टेटर के कॉम्बिनेशन से आप एक पहतर लोगों बना सकते हैं और ग्लोइंग एफेक्ट भी डाल सकते हैं तो धन्यबाद गाइस पूरी वीडियो एंड तक देखने के लिए सब्सक्राइब दीजे चानल को जिस यह यूट्यूब अल्गोरिद्म इसको थोड़ा सा और रेकमेंड करें लोगों को तो अब ऐसी वीडियो देखते रहे हैं और चैनल को सब्सक्राइब करें और दूसरों के साथ शेयर करें तो इसी के साथ हम यह वीडियो एंड करते हैं नमस्ते आि रहे ंड व्रουष खाव वीडियो प्रूस जूसरों के साथ हम इस देखते हैं ऑाग